नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल wandering yogi में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कपालभाति की। कपालभाति बहुत ही आवश्यक क्रिया है जो इस समय आपकी immunity को बढ़ा सकती है और लॉकडाउन में आपको इसका अभ्यास करना ही चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो कपालभाति क्रिया है वो कोई pranayam नहीं है। बहुत सारे मंचों से बहुत सारे योगा इंस्ट्रक्टर, बहुत सारे योगा गुरुज इस चीज़ों को बोलते हैं कि यह pranayam है क्योंकि ये ब्रीदिंग की प्रैक्टिस है। लेकिन दोस्तों ये pranayam नहीं है, यह एक प्यूरिफिकेशन की क्रिया है। यह षटकर्म के अंतर्गत आती है, ठीक है। और इसके बहुत ज़्यादा लाभ हैं और बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके जो आपके body पर डायरेक्ट आपको देखने को मिलते हैं। तो बिना देर किए हुए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों कपालभाति को करना कैसे है, सबसे पहले तो मैं ये आपको बता दूं, इसमें क्या होता है, जो श्वास होती है हमारी उसको छोड़ने पर हमने ज़्यादा फोकस करना होता है, यानी कि एक्टिव एक्सहेल पर हम ज़्यादा फोकस करते हैं। इनहेल, जो श्वास लेने की प्रक्रिया है वो स्वतः ही हो जाती है। जब आप शरीर से बाहर श्वास को फेंकते हैं तो आपका जो शरीर है वो स्वतः ही श्वास को ले लेता है। यहीं पर एक ये आपको ध्यान रखने वाली बात है। और बहुत तेज़ी के साथ नहीं करना होता है आपने इसको, बहुत ही आराम के साथ, बिल्कुल रिलैक्स रहते हुए, body को स्ट्रेट रखते हुए, स्पाइन को, तब इस क्रिया को आपने करना होता है दोस्तों, ठीक है। और इसका जो करने की सावधानियां क्या हैं, क्या लाभ हैं, उन सब पर हम बाद में बात करेंगे। तो पहले आइए मैं इसको आपको करके दिखा देता हूँ किस तरीके से करना है। दोनों हाथ आपने इस तरह से रखने हैं, ज्ञान मुद्रा बना लेंगे दोस्तों इस तरह से, ठीक है। दोनों हाथ को इस तरह से रखते हुए स्पाइन स्ट्रेट, हेड स्ट्रेट, एक सामने की तरफ देखेंगे बिल्कुल रिलैक्स रहते हुए, और देखें किस तरह से क्या करना है आपने, श्वास छोड़ने पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है। अगर आपको अनुभव नहीं हो रहा तो आप क्या करें, अपने जो बायां हाथ है या दायां हाथ उसको नाभि पर रखें और तब आप अनुभव कर पाएंगे कि जब आप श्वास को छोड़ते हैं तो पेट आपका अंदर की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। एक बार देखें तो दोस्तों आपने देखा इस तरह से। अब जब आप अपने पेट पर अपने हाथ को रख लेते हैं नाभि चक्र पर, तो आपका पेट अंदर जाता हुआ महसूस होता है और आपको पता चल जाता है कि आप सही तरह से कपालभाति कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से जो आपने स्ट्रोक करने हैं, एक्टिव एक्सहेल करना है, श्वास अपने आप आएगा। तो इस तरह से आपने 20 राउंड करने हैं दोस्तों। 20 राउंड आप करिए बिल्कुल आराम से। फिर थोड़ा सा 3 से 4 सेकंड का जो है ब्रेक लीजिए, तीन से चार डीप इनहेल करिए, फिर उसके बाद ट्वेंटी ब्रीथ करिए और फिर तीन से चार ब्रीथ लीजिए, रिलैक्स करिए, फिर ट्वेंटी ब्रीथ कीजिए। तो इस तरीके से दोस्तों तीन बार में आपका जो क्रम है कपालभाति का वो खत्म होता है। कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसके अंदर, बट आपको बहुत ही सिंपल तरीके से इस प्रैक्टिस को करना है दोस्तों। तो चलिए इसके लाभ की बात कर लेते हैं। कपालभाति, कपाल का मतलब होता है हमारा माथा, फोरहेड, भाती का मतलब होता है चमक जाना। जब आप इसका लंबे समय तक अभ्यास करते जाते हैं दोस्तों तो आपके चेहरे पर एक तेज, एक कहें एक शाइनिंग आपके चेहरे पर आ जाती है, ठीक है। आपका चेहरा बिल्कुल अलग दिखने लगता है, ग्लो बढ़ जाता है दोस्तों, ठीक है। अब जब आप सांस को छोड़ते हैं तो आपका पेट बार बार अंदर की तरफ जाता है, तो क्या होता है, जो भी आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के ऑर्गन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, आपका स्टमक है, पैनक्रियाज है, उस पर स्टिमुलेशन जाता है, तो आपको डाइजेस्टिव सिस्टम आपका बहुत अच्छे से काम करता है। diabetes में भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और दोस्तों वेट लॉस में भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि आपकी जो एब्डोमेन की मसल है उस पर एक प्रेशर आता है, उसमें बार बार स्ट्रेच आता है, वो कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, रिलैक्सेशन होता है, तो बार बार आपका जो है बेली फैट इससे कम हो जाता है दोस्तों। जो हमारा सूर्य, जो सूर्य नाड़ी है, जो हमारी शरीर में हीट को जनरेट करती है, तो वो भी हमारा नाभि चक्र पर स्थित होती है। तो जब आप इस पर बार बार फोकस करते हैं, बार बार इस क्रिया को करते हैं कपालभाति को, तो आपकी बॉडी में हीट बैलेंस्ड होती है। और जिन लोगों को ज़्यादा ठंड है, ज़्यादा कोल्ड है, ये सारी चीज़ें होती हैं, तो वो नॉर्मल होती है। जिन लोगों को एलर्जी की प्रॉब्लम होती है वो यहाँ से ठीक होती है दोस्तों। दूसरा अगर आप इसका फ़ायदा बात करें तो जो भी आपके श्वास प्रक्रिया में जो भी बाधाएं हैं, जो भी दुविधाएं हैं, जो भी पॉल्यूशन है, वो इससे ख़त्म होता है। ट्रैकिया है वो श्वास नली होती है, तो जो भी उसमें डर्ट और पॉल्यूशन है वो सारा झटके के साथ जब आप एक्सहेल करते हैं तो बाहर निकल जाता है। आपके लंग्स ज़्यादा प्योर होते हैं और जो एल्वोलाई है उसमें ज़्यादा ऑक्सीजन आता है दोस्तों, तो सी ओ टू सबसे ज़्यादा बाहर निकल गया, तो ये किया फ़ायदा। और दूसरा फ़ायदा ये है दोस्तों कि इसमें जो भी आपकी बॉडीज़ में जो भी नस नाड़ियाँ हैं, बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ, उनसे ब्लॉकेज ख़त्म होते हैं। जो भी एनर्जी ब्लॉकेज है, जो भी ब्लड को आने जाने में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं, यानी कि आपकी बॉडी में पूरे रक्त संचार को बहुत अच्छा करती है। तो अगर इस कपालभाति क्रिया को आप करते हैं इस लॉकडाउन के समय में और अपने दैनिक जीवन में, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। सावधानियां क्या हैं दोस्तों, जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा दिक्कत है, स्टंट पड़ा हुआ है, जिनकी एंजियोप्लास्टी हुई है, उनको हम ये क्रिया रिकमेंड नहीं करते। हर्निया के पेशेंट को हम ये रिकमेंड नहीं करते हैं दोस्तों, क्योंकि एब्डोमेन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है, ठीक है। तो ये सारी सावधानियाँ आपने रखनी है। बहुत ही नॉर्मल ये क्रिया है, बहुत ही आसान क्रिया है और इसको आप करें। आपका कोई भी प्रश्न रहे, क्वेश्चन रहे, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं वहाँ पर आपको जवाब दे दूंगा। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। सकारात्मक सोचिए, योग करते रहिए, जीवन को आनंद में बिताइए। आप सभी का धन्यवाद।